हेलो फ्रेंड्स आज कामारा टोपिक है हाउ डू कैलकूलेट दा क्वांटिटी ऑफ वाटर इंस सर्कुलर टेंक तो दोस्तों आज की स्टीटियो में आपको बताऊंगा कि सर्कुलर टेंक की वाटर की क्वांटिटी कैसे निकालेंगे कि उसमें कितना वाटर आता है ठीक है किसकी वाटर टेंक है और दूसरा है अगर मेंटर में हो सब्सक्राइब करते और को नोटिप्टि नए नएवीडियो की मिलती रहे चल सुरू करते हैं तो यहां-पर में फरस्ट-मेश लेता हूं अगर हमारे पास water tank की जो डायमेंड से नहीं तो कैसे निकालेंगे यहां पर मैंने एक water tank का diagram show किया है जिसका मैंने diameter एक मिटर लिया है और उसकी है दो मिटर ठीक है तो इसका diameter का जो रेडियस से वह आदा होता है तो हमारे पास रेडियस कितना हो जाएगा 0.5 मिटर ठीक है तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं volume of tank ठीक है इस टेंग का volume निकाल लेते है तो volume का formula होता है area into height ठीक है चुकि यह टेंक हमारे सब्सक्राइब होता है ठीक है लेकिन मैं यहां पर फर्मला लिया है वह है पायर इसक्यार ठीक है यहां पर मैं value पूट कर देता हूं पाय कमान होता है 3.14 ठीक है और हमारा रेडियस से 0.5 मिटर है ठीक है उसका स्क्राइब है इनको में calculate कर लेता है तो आ जाता है 1.57 ठीक है मिटर क्यूप में हो जाएगा ठीक है यह मिटर में हमारे वाटर कितना हो जाएगा 1.75 जो हमारा वाल्यूम आया था उसमें एक हजार का इंटू कर दो तो निकल आएगा आपका की इस टेंक में कितना वाटर आएगा ठीक है तो वन पॉइंट सेवन फाइब करता हूं तो यह आजाता है 1570 लिटर ठीक है मतलब इस टेंक में अगर हम मीटर से कल्कुलेट करके देखते हैं तो 1570 लिटर वाटर आता है ठीक है अब हम ले लेते हैं अगर यह डायमेंड से हमारे पास फीट में रहती हम कैसे निगालते ठीक है तो वाल्यूम अब टेंक बर सब्सक्राइब है मिटर को आप फीट में कंवर्ट कर लेंगे तीक है मिटर करेंगे करें रहें गहां प्रहलों कि अधुट्ञार होगा 3.0 ृट ठीक है अब इसका हम को क्या विए पर रेडियस ले रहे है ठीक है तो इसका अधा करेंगे दिए हो जाएगा 1.64 टिक है इसक तो से इंटू कर होगे तो यह हो जाएगा 6.562 ठीक है अब इनको कल्कुलेट करके देखोगे तो एंसर आ जाएगा 55.4128 CFT CFT मतलब क्यूबिक फिट ठीक है यह हमने निकाला है क्यूबिक फिट में ठीक है चुकि हम जानते कि एक क्यूबिक फिट वराबर कितना होता है 28.317 लिटर सुटा है ठीक है यह आपको याद रखना होगा ठीक है तो कॉंट्यूट वाटर कितना हो जाएगा जो हमारे पास वॉल्यूम आया था ठीक है किसका वाटर टैंक का वह कितना था हमारे पास 55.4128 सोरी 55.4182 उसमें आप 28.317 का ठीक है हमने यह पर इंटू किया तो आ जाता है 1579.27 लिटर ठीक है यह उप्रोग्जिमेट कितना हुआ 1570 के बराबर हुआ ठीक है तो हमने दोनों तरह से निकाल के देख लिया है मीटर में भी हमारा उतना ही आया है ठीक है और हम फीट से भी केलकुलेट करते है फि ठीक है अब हमें बता देता हूं आपको कि जो यूएस गेलन होता है ठीक है अब हमको मैं आपको गेलन में चेंज करना बताता हूं ठीक है तो यूएस गेलन के हिसाब से एक बराबर होता है 3.785 लिटर ठीक है और यूके गेलन में होता है वन गेलन इक्वल होता है फॉर प केल्कुलेट करके देखा था ठीक है 1570 लिटर ठीक है तो वाटर इंड यूएस केलन केलन में चेंज करें कितना हो जाएगा 1570 डिवाइड वाइड हम उसको डिवाइड कर देंगे किसी से यूएस गेलन से ठीक हम यूएस गेलन में निकाल रहे तो वह जाएगा 3.785 से हम वीडियो अच्छा लगवा तो प्लेस इसे लाइक करें शेयर करें थैंक यूँ अ